दोस्तों नमस्कार, आपका अपना ही चैनल CTET Raja में आपका स्वागत है। आज हम लोग दो हज़ार नौ, अ, दो हज़ार उन्नीस जुलाई का CDP को लेंगे। क्वेश्चन 15 तक हम लोग कर चुके थे, अब 16 से चालू करेंगे। चैनल पे आपको 2011 से लेकर 21 तक का प्रीवियस ईयर पेपर एक्सप्लेन के साथ एंड डिटेल क्लास कंटेंट दोनों को कंबाइंडली कर लोगे। इस बार का CTET स्मूथली ट्रिकी वे मैजिकल तरीके से फर्स्ट अटेम्प्ट में आप निकालोगे। CTET का बनना है राजा, सब्सक्राइब करें CTET Raja. क्वेश्चन नंबर 16 लेंगे, बच्चे की गलतियां। गलतियां क्या है दोस्तों? गलतियां पार्ट ऑफ लर्निंग है, अधिगम का एक हिस्सा है। नोट डाउन करेंगे। प्रदर्शित करती है कि बच्चे कितने लापरवाह है, बिल्कुल गलत। लापरवाह एक नेगेटिव टैगवर्ड है। बार बार अभ्यास करने के लिए कहकर तुरंत सुधार देना चाहिए, ऐसा भी नहीं। अधिगम का एक भाग है, बिल्कुल सही, तथा उनके विचारों में एक अंतर्दृष्टि देखी जाती है, बिल्कुल सही। बच्चे जो गलती किया वो पार्ट ऑफ लर्निंग है और प्लस उनका जो विचार है वो किस तरह से डीलिंग हम कर सकते हैं, उसको हम सुधार कैसे सकते हैं, उपचारात्मक शिक्षण कैसे दे सकते हैं, निदानात्मक शिक्षण कैसे करेंगे, उसे हमें आइडिया मिलता है बच्चे का त्रुटि से। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का महत्वहीन है, बिल्कुल गलत। ऑप्शन थर्ड हम मेरा सही ऑप्शन होता है। क्वेश्चन नंबर 17 लेंगे, मूल्यांकन को डैश, मूल्यांकन को क्या करना चाहिए? एक अलग गतिविधि के रूप में लेना चाहिए। चलिए आगे चेक करेंगे। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक भाग होना चाहिए, बिल्कुल सही। आपका लर्निंग का मूल्यांकन एक पार्ट होना चाहिए। केवल नंबरों को संदर्भ होना चाहिए, केवल तो एक नेगेटिव टैग वर्ड है और नंबर के लिए मूल्यांकन कभी नहीं करते हैं। वस्तुनिष्ठ प्रकार के लिखित कार्य पे आधारित होना चाहिए, बिल्कुल गलत। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक भाग होना चाहिए मूल्यांकन। बच्चे कैसे सीख रहे हैं, किस तरह से सीख रहे हैं, क्या कमियां हैं, कैसे हम उसे सर्वाइव करेंगे, बच्चे का बैकग्राउंड क्या है, टोटल मूल्यांकन। और मूल्यांकन व्यापक होता है, नोट डाउन करेंगे। सतत व्यापक मूल्यांकन होता है और अवलोकन मूल्यांकन का एक पार्ट होता है। नोट डाउन करेंगे। अगर अवलोकन और मूल्यांकन में अंतर दिया जाए तो मूल्यांकन सबसे व्यापक होगा। नोट डाउन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 लेंगे, संचारात्मक दृष्टिकोण के अनुसार अधिगम डैश है। अधिगम क्या है? एक सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया है, बिल्कुल सही। एक निष्क्रिय तो होगा ही नहीं, आ, बिल्कुल नेगेटिव टैग वर्ड है। एक निष्क्रिय व्यक्तिपरक प्रक्रिया बिल्कुल नहीं। जानकारी के, के अर्जन करने का प्रक्रिया है, बिल्कुल गलत। अनुभव के परिणाम के रूप में व्यवहार में एक परिवर्तन होने की प्रक्रिया है, बिल्कुल सही। अनुभव व्यवहार में परिवर्तन ही हमारा अधिगम कहलाएगा। नोट डाउन करेंगे। अनुभव के परिणाम, जो अनुभव बच्चा प्राप्त कर रहा है उसका बिहेवियर में चेंज हो रहा है, वही अधिगम कहलाता है। और जहां भी अधिगम की बात आए, व्यवहार में परिवर्तन नोट डाउन करेंगे। अधिगम व्यवहार के परिवर्तन को हम अधिगम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 लेंगे, नीचे लिखी हुई स्थिति किस सिद्धांत को दर्शाती है? चेक करेंगे स्थिति क्या है। नोट, जो विद्यार्थी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं वह महसूस करते हैं कि पर्याप्त रूप से अच्छे नहीं हैं और हतोत्साहित महसूस करते हैं, तब उनमें बिना प्रयास के कार्य को आसानी से छोड़ देने की संभावना है। ऐसा क्यों है? जब बच्चा कोई काम को नहीं कर पाता है तो डीमोटिवेट होकर इस काम को करना छोड़ देता है। ये क्यों, किस लिए हो रहा है? चेक करेंगे। ऑप्शन 1, संज्ञान एवं संवेग अलग नहीं है। चलिए, संज्ञान एवं संवेग अलग नहीं है, आगे ऑप्शन टू चेक करेंगे। संज्ञान एवं संवेग संबंधित नहीं है, चेक बिल्कुल। अनुवांशिकता एवं पर्यावरण अलग नहीं है, अनुवांशिकता एवं पर्यावरण संबंधित नहीं है। दोस्तों हमेशा नोट डाउन करेंगे, यह संवेग, संज्ञान और संवेग अलग नहीं है। इस वजह से बच्चा संवेग के लिए इमोशनली उस काम को डिमोटिवेट होकर छोड़ देता है, इसलिए संज्ञान और संवेग दोनों एक साथ अटैच है, बिल्कुल अलग नहीं है। नोट डाउन करेंगे, एकदम संबंधित है, नोट डाउन करेंगे, अलग नहीं है इन द सेंस यहाँ पे दोनों अटैच है। ऑप्शन काफी आईक्यू लेवल का है और उसे स्थिर माइंड से जरा सोचे, संज्ञान एवं संवेग अलग नहीं है, नोट डाउन करेंगे। इमोशनल थिंकिंग के वजह से बच्चा यहाँ पे उस काम को छोड़ रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी लेंगे, चेक करते हैं, काफी अच्छा क्वेश्चन से। एक शिक्षक बच्चे को प्रभावी रूप से समस्या का समाधान करने के लिए सक्षम बनने के लिए किस तरह से प्रोत्साहित करेगा, चेक करेंगे आप किस तरह से आप उन्हें समस्या समाधान के लिए सक्षम करेंगे। ऑप्शन वन, पाठ्य पुस्तक के सभी प्रश्नों को व्यवस्थित तरीके से समाधान लिखकर, बिल्कुल गलत, पाठ्य पुस्तक से वो लिख लेगा तो वो समस्या समाधान क्या कर रहा है। पाठ्य पुस्तक से एक ही प्रकार के प्रश्नों के उत्तर के अभ्यास के लिए पर्याप्त मात्रा में अवसर प्रदान करना। देखिए कहाँ पे आपको क्या किया गया, अवसर ये पॉजिटिव टैग वर्ड है, नोट डाउन करेंगे, लेकिन ऑप्शन नेगेटिव है। एक तो ही, एक ही प्रकार के ही एक नेगेटिव टैग वर्ड है। उत्तर के अभ्यास, अभ्यास एक नेगेटिव टैग वर्ड है, इसलिए हम इसे सिलेक्ट नहीं करेंगे। ऑप्शन थर्ड, पाठ्य पुस्तक में दी गई सूचनाओं को कंठस्थीकरण करने पे बल देकर, बिल्कुल गलत, कंठस्थीकरण हम करेंगे नहीं। अब बचा मेरा ऑप्शन फोर, ऑप्शन फोर ही आपका आ, सही आंसर होगा, इसलिए मैं बार बार कहता हूं दोस्तों टैग वर्ड का वीडियो जाके देख लेना। 40 से 50 क्वेश्चन, क्वेश्चन समझ में आए या ना आए टैग वर्ड से आप कर लोगे। बच्चे को समस्या के बारे में सहजानुभूत अनुमान लगाने एवं बहु विकल्पों को देखने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, बिल्कुल सही। बच्चा प्रॉब्लम को देखेगा, अनुमान लगाएगा और मल्टीपल ऑप्शंस को चूज करने के लिए हम उसे मोटिवेट करेंगे तो बच्चे का संज्ञानात्मक विकास भी ज्यादा होगा। नंबर 21 लेंगे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वह विधियां जिसके प्रयोग में विद्यार्थियों की स्व पहल व प्रयास शामिल है, निम्न में से किसका उदाहरण है? अंतर्व्यक्तित्व बुद्धि बिल्कुल नहीं, निगमात्मक विधि बिल्कुल नहीं, अधिगम केंद्रित विधि जिसे हम चाइल्ड सेंटर्ड बाल केंद्रित विधि कहते हैं, परंपरागत विधि बिल्कुल नहीं। नोट डाउन करेंगे, जहां बच्चा खुद से पहल कर रहा है, खुद से एक्टिविटी कर रहा है, खुद से प्रश्न पूछ रहा है, खुद से अपने आप पे तर्क कर रहा है, चाइल्ड सेंटर्ड विधि नोट डाउन करेंगे। और एक चीज और नोट डाउन करेंगे, चाइल्ड सेंटर्ड विधि में हम सारा व्यवस्था को बच्चे के अनुरूप बदलेंगे, बच्चे को कभी नहीं बदलेंगे। नोट डाउन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 22, बुद्धि के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चेक करेंगे। बुद्धि अभिसारी रूप से सोचने की योग्यता है, सिर्फ अभिसारी सोच सकता है बुद्धि, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बुद्धि अनुभव के परिणाम के रूप में व्यवहार में एक अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन है, बिल्कुल सही। आपका जो अनुभव होता आप गेन करते हो उससे आप अपना बिहेवियर को चेंज करते हो। फिर आगे ऑप्शन थर्ड चेक करेंगे। बुद्धि एक अनुवांशिक विशेषज्ञ है जिसमें मानसिक गतिविधियां जैसे स्मरण एवं तर्क शामिल है, इसे भी हम मान सकते हैं। लेकिन ऑप्शन फोर चेक करेंगे। बुद्धि बहुत बहुआयामी है जिसे बुद्धि परीक्षणों के द्वारा पूर्ण रूप से परिमय न की जाने वाली कोई कई योग्यता शामिल है, बिल्कुल सही। बुद्धि जो है वो बहुआयामी है और हावर्ड गार्डनर ने नौ तरह का बुद्धि को दिया, उन्हें प्रतिपादित किया। बुद्धि परीक्षण द्वारा पूर्ण रूप से परिमेय न की जाने वाली कई योग्यताएं शामिल है, बिल्कुल सही। अब बुद्धि से दो तीन ट्रिक सीख लेंगे आप। एक तो है बुद्धि बिने कुछ नहीं होगा। अगर आपसे पूछा जाए बुद्धि का एक कारक किसने दिया, तो इस वर्ड को रिपीट करो मन में। एक तो है बुद्धि बिने कुछ नहीं होगा, तो एक कारक बिने ने दिया था। एक तो है बुद्धि बिने कुछ नहीं होगा। दो कारक स्पेयरमैन ने दिया था, समान बुद्धि और विशिष्ट बुद्धि। बहु कारक थॉर्नडाइक ने दिया था, हावर्ड गार्डनर ने बहु बुद्धि नौ तरह का बहुबुद्धि हावर्ड गार्डनर ने इसे प्रतिपादित किया था। नोट डाउन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 23 काफी जबरदस्त क्वेश्चन है, ये बार बार रिपीट होता है, इसे नोट डाउन करेंगे। निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक समाजीकरण का माध्यम है? प्राथमिक in the sense first, first हमारा परिवार होगा। नोट डाउन करेंगे। अगर यहाँ पे एक वर्ड दे देगा प्राथमिक और गौण, गौण कौन होगा? परिवार के बाहर कोई भी ऑप्शन आपको मिले वो गौण समाजीकरण का माध्यम है। क्वेश्चन नंबर 24 लेंगे। जिन पियाजे फिर से आ गया, इनका वीडियो काफी जबरदस्त है, आप चेक कर लेंगे। जिन पियाजे के सिद्धांत का प्रमुख प्रस्ताव है कि बच्चे की सोच वयस्कों से निम्न होती है, निम्न नहीं होती है। बच्चे की सोच वयस्कों से बेहतर होती है, ऐसा बेहतर भी नहीं होती है। बच्चे की सोच मात्रात्मक रूप में वयस्कों से भिन्न होती है, बिल्कुल सही। बच्चे की सोच गुणात्मक रूप से वयस्कों से भिन्न होता है, बिल्कुल गलत। बच्चे का सोच प्रकार में मात्रा में अलग होता है, लेकिन सोचते क्वांटिटी में उतना ही है। एक एग्जांपल, अगर आप एक किलो सोच रहे हो तो बच्चा भी एक किलो सोचता है, लेकिन उनका जो प्रकार है वो डिफरेंट होता है। नोट डाउन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 25 लेंगे जेंडर के बारे में, इनसे क्वेश्चन आना ही है। जेंडर क्या है? एक जैविक निर्धारक है, बिल्कुल नहीं। एक मनोवैज्ञानिक सत्ता है, बिल्कुल नहीं। जेंडर एक सामाजिक संरचना है, समाज के द्वारा निर्मित किया गया है जेंडर को, कि ये लड़का ये लड़की, इसमें पिंक कलर, इसको बंदूक देना, लड़की बाहर रात में नहीं निकलेगी, ये समाज के द्वारा क्रिएटिव सोच है जिसे हम जेंडर कहते हैं। एक आर्थिक अवधारणा है, बिल्कुल नहीं। जब भी जेंडर आ जाए, जेंडर एक सामाजिक संरचना है। नोट डाउन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 26 लेंगे। निम्नलिखित में से कौन विकास के व्यापक आयामों का सही पहचान करती है। विकास का ये क्वेश्चंस रिपीटेड है दोस्तों, इससे पहले जब मैंने सेट कराया था उस पर भी यह था। नोट डाउन करेंगे तो विकास में क्या इंपॉर्टेंट है और आप इसे ट्रिकी वे में करोगे, कैसे करोगे मैं चेक कराता हूँ। ये आध्यात्मिक कभी विकास होता नहीं है, नोट डाउन करेंगे। शारीरिक ऑप्शन वन चेक, ये, ये तो दो ऑप्शन मेरा कट गया, वन और फोर्थ को चेक करेंगे। सामाजिक, शारीरिक, व्यक्तित्व और स्व, ये ऑप्शन व्यापक नहीं है। शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक बिल्कुल सही ऑप्शन है। और हमेशा याद रखेंगे सारा विकास का प्रथम आयाम होता है शारीरिक विकास। जब तक किसी का शारीरिक विकास नहीं होगा उनका संज्ञानात्मक, सामाजिक, संवेगात्मक विकास में प्रॉब्लम्स आएगी। सारा विकास का प्रथम आयाम क्या है? शारीरिक विकास। नोट डाउन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 27 लेंगे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बच्चे और उनके अधिगम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो बच्चे और अधिगम में कौन सा सही है चेक करेंगे। सभी बच्चे सीखने के लिए स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं तथा सीखने में सक्षम है। चलिए ये तो बिल्कुल सही है। ऑप्शन टू चेक करेंगे। बच्चे को सीखने के लिए अभिप्रेरणा तथा सीखने के लिए <coughs> उनकी सक्षमता केवल अनुवांशिकता के द्वारा पूर्व निर्धारित होता है। ऑप्शन कितना बेस्ट बनाया गया था, लेकिन यहाँ केवल देके इसे सत्यानाश कर दिया गया। ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। बच्चे की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि उनके प्रेरणा एवं अधिगम सक्षमता को निर्धारित और सीमित करता है, बिल्कुल गलत। बच्चे की पृष्ठभूमि कभी सीमित नहीं करता है। ऑप्शन फोर चेक करेंगे। बच्चे को अधिगम हेतु प्रेरित करने के लिए पुरुष पुरस्कृत एवं दंडित करना होता है, बिल्कुल गलत। पुरस्कार और दंड एक नेगेटिव टैग वर्ड है, नोट डाउन करेंगे। ऑप्शन वन सबसे व्यापक मुझे मिलता है। सभी बच्चे सीखने के लिए स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं और वो सक्षम भी होते हैं। ये आप अकॉर्डिंग टू टीचर आपके अंदर टैलेंट होना चाहिए, हम उसे कैसे निखारेंगे। क्वेश्चन नंबर 28, प्रतिभाशील शिक्षा में बच्चे को किस तरह से देखा जाता है? तो प्रगतिशील शिक्षा में कैसे देखेंगे? छोटे वयस्क के रूप में बिल्कुल नहीं, निष्क्रिय अनुकारकों के रूप में बिल्कुल नहीं, सक्रिय अन्वेषक के रूप में हम बच्चे को देखेंगे, खाली स्लेट के रूप में कभी नहीं देखेंगे। नोट डाउन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 29, लेव वाइगोत्स्की फिर से आ गया, काफी जबरदस्त, इनसे तो क्वेश्चन हर बार रिपीट होगा। लेव वाइगोत्स्की जब भी आ जाए सामाजिक सिद्धांत, सामूहिक गतिविधि, व्यक्तिगत वार्ता, पार ढांचा, स्कैफोल्डिंग, सहारा देना, इन शब्दों को आप इंटरनल मेमोरी में डाल लेंगे। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम क्या है? अधिगम एक सामाजिक गतिविधि है, बिल्कुल सही। वाइगोत्स्की ने सामाजिक अंत्यक्रिया के बिना अधिगम को माना ही नहीं है, कहा बच्चे का विकास समाज के बाहर हो ही नहीं सकता। नोट डाउन करेंगे, उनका एक एग्जाम्पल लो, बच्चे जन्म के साथ ही अगर उन्हें हम जंगल में रख दे ना उनका भाषा विकास होगा ना उनका डेवलपमेंट होगा, वो पशु जैसा व्यवहार करेगा। एक व्यक्तित्व गतिविधि बिल्कुल नहीं, निष्क्रिय बिल्कुल नहीं, एक अनुबंधित गतिविधि बिल्कुल नहीं। ले वाइगोत्स्की जहां आ जाए सामाजिक सिद्धांत को आप रिलेट करोगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी लेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व क्रियात्मक अवस्था काल के बच्चे का विशेषित करता है? पूर्व क्रियात्मक तो वर्तुल प्रतिक्रिया ये नहीं, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार बिल्कुल नहीं, विलंबित अनुकरण नहीं, विचारों की अनुक्रमीयता, उनका विचार जो है काफी मल्टी डाइवर्शन होता है उस काल के बच्चों का। नोट डाउन करेंगे दोस्तों। चैनल पे आपको 2011 से लेकर 21 तक का previous year paper, digital class content दोनों को कंबाइंडली कर लोगे तो इस बार का CTET स्मूथली ट्रिकी वे मैजिकल तरीके से निकालोगे। CTET का बनना है राजा, सब्सक्राइब करें CTET Raja. जय हिंद, जय भारत।